हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ की एनसीईआरटी की बुक से भूगोल की chapter 1 paryawaran. तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है paryawaran. पर्यावरण किसे कहते हैं, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। पर्यावरण हमारे जीवन का मूल आधार है। पर्यावरण क्या है? हमारी ज़िंदगी का एक मेन फाउंडेशन है, एक मूल आधार है। ये हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। यानी हम जिस जगह पर रहते हैं वहाँ ही वायु है, इसी वजह से हम सांस ले पाते हैं। और हमारे पीने के लिए पानी है, हमारे खाने के लिए भोजन है और हमारे रहने के लिए भूमि है। ये सभी चीज़ें जहाँ हमें प्रोवाइड की जाती हैं, जहाँ से हम लेते हैं, वो हमारा क्या कहलाता है? हमारा पर्यावरण कहलाता है। मानव इस प्रकृति, मानव इस प्राकृतिक पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? अब जो इंसान है, समय रहते रहते वो पर्यावरण में बदलाव करता है, अपने अकॉर्डिंग वो अपनी जगह को बदलता है। यानी जिस जगह अगर जंगल है, जंगल को साफ़ करता है, अपने रहने के लायक बनाता है, अपने घर को वो बनाता है। फिर जैसे जैसे डेवलप होती है, जैसे जैसे विकास होता है, मनुष्य अपने सुविधा के अकॉर्डिंग अपनी जो यूज़फुल चीज़ें हैं उसको अपनाने के लिए अपने पर्यावरण में कुछ बदलाव करता है। कार का धुआं वायु को प्रदूषित करता है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है। अब इंसान अपने पर्यावरण को किस तरह से बदलता है? इंसान ने कई तरह की गाड़ियाँ बनाई और आज मॉडर्न ज़माने में कार भी हम लोग यूज़ करते हैं। और कार से क्या निकलता है? धुआं निकलता है जो वायु को प्रदूषित करता है, यानी कि जो हवा को आ, गंदा करता है, हवा को पॉल्यूट करता है। पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, यानी कि जो पानी है उसको बर्तनों में इकट्ठा किया जाता है। भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है। जो खाना है उन्हें पहले के लोग क्या करते थे कि वो पत्तों में खाया करते थे। जब इतना डेवलप नहीं हुआ था, जो हमारी ज़िंदगी है, जैसे जो लोग गुफाओं में रहा करते थे उस वक्त वो लोग किस में खाते थे? वो लोग पत्तों का यूज़ किया करते थे। और आज हम बर्तनों का यूज़ करते हैं, बर्तनों में भोजन परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है। और जो ज़मीन है, हम इंसानों ने पहले घर बनाए, फिर उसके बाद अपने अकॉर्डिंग हमने स्कूल्स बनाए, अपने अकॉर्डिंग हमने हॉस्पिटल्स बनाए, अपने अकॉर्डिंग हमने बैंक बनाए और फिर कई कारखानों का भी हमने निर्माण किया। मानव कार, मील, कारखानों एवं बर्तनों का निर्माण करता है और जो इंसान है वो कार भी बनाता है, मिल भी वो तैयार करते हैं, कारखाने वो एस्टेब्लिश करते हैं और बर्तनों का निर्माण भी करते हैं। इस प्रकार से मानव प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन करता है और इस तरह से जो इंसान है, जो मानव है, वो नेचर में जो हमारा परि पर्यावरण है, जिसके जिसमें हम लोग रहते हैं, उसको वो परिवर्तन करता है। लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी। अब एक कहानी के ज़रिए आपको समझाने की कोशिश की जा रही है ताकि आप ये समझें कि किस तरह से पर्यावरण बदलता है। यहाँ लिखा है कि लंबी छुट्टियों के बाद यानी गर्मी की छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने क्या देखा कि उसके स्कूल के नज़दीक में खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी, यानी कि वहाँ के ज़मीन को खोदा गया था। वही एक मैदान उनके खेलने के लिए वहाँ पर था और रवि जैसे बच्चों के लिए वही एक मैदान था जहाँ पर वो खेलते थे। लोगों ने बताया कि वहाँ अनेक फ्लैटों वाली एक बड़ी इमारत बनेगी। जब रवि ने पता किया तो उसे ये पता चला कि लोगों के ज़रिए उसे ये पता चला कि उस मैदान में बहुत सारी फ्लैट वाली इमारत बनेगी। जब रवि को समझ में आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलियों वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नष्ट हो चुका है तो उसकी आंखों से आंसू छलकने लगे। और जब रवि को ये समझ में आया कि जिस मैदान में वो खेला करता था वहाँ की घास मुलायम थी, वहाँ पर गेंदे के फूल थे और तितलियाँ वहाँ पर मंडराती रहती थीं और ऐसा ही एक ये विशाल मैदान अब हमेशा के लिए बर्बाद हो चुका है, तो ये सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने ये बात अपने सहपाठियों को बताई। सुबह की सभा में प्रधानाचार्य ने भी बहुत उदासी से कहा, देखो कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है। जब उसने अपने क्लास में पढ़ने वाले बच्चों को ये बात बताई कि हमारे हमारे लिए जो खेल का मैदान था वहाँ पर अब कई फ्लैटों वाली इमारतें बनेंगी, तो ये सुन करके सुबह की सभा में, यानी कि जब सुबह का वक्त होता है और जब सभा होती है, जब प्रधानाचार्य जो टीचर्स होती हैं वो जब सभा में आती हैं, जब असेंबली में आती हैं, तो उन्होंने बहुत उदासी से कहा कि देखो कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है। कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा। अब जब रवि ने अपने प्रधानाचार्य से ये सुना कि हमारा पर्यावरण बदल रहा है तो वो कक्षा में पहुंचता है और वो अपने टीचर से ये पूछता है, पर्यावरण क्या है।
जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो, शिक्षक ने बताया। अब रवि के क्वेश्चन को सुन करके उनके टीचर ने उन्हें क्या बताया कि जो कुछ भी आप अपने आसपास देखो, देखते हो वो सभी पर्यावरण है। हम अपने आसपास हवा को महसूस करते हैं, हम अपने आसपास ज़मीन देखते हैं, मैदान देखते हैं, पेड़ पौधे देखते हैं, जंगल देखते हैं, पहाड़ देखते हैं और ये सभी चीज़ें हम आसपास जो चीज़ भी देखते हैं, महसूस करते हैं, वो हमारा पर्यावरण है। रवि कहने लगा, इसका अर्थ है स्कूल भवन, मेज़, कक्षा में रखी कुर्सियाँ, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के अंग हैं। तो टीचर की बात सुनकर रवि कहने लगा कि इसका मतलब ये है कि अगर आ, स्कूल की जो बिल्डिंग है, मेज़ है और क्लास में रखी हुई जो कुर्सियाँ हैं, यहाँ तक कि जो खुला मैदान है, सड़क है और जो भी हम कूड़ा करकट देखते हैं और यहाँ तक कि हमारे जो दोस्त हैं, ये सभी पर्यावरण के अंग हैं, यानी कि ये सभी मिलकर पर्यावरण बनाते हैं। हाँ, शिक्षक ने कहा। अब रवि के बातों को सुनकर टीचर क्या कहते हैं कि हाँ, लेकिन ज़रा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, जैसे पर्वत, नदियाँ, पेड़, प्राणी, जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया है, जैसे सड़क, कार, कपड़े, किताब आदि। अब उनकी टीचर जब ये आ, कहती हैं कि हाँ, ये सभी चीज़ें जो हम अपने आसपास देखते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, वो सभी हमारे पर्यावरण का अंग है और ये सभी मिलकर हमारा पर्यावरण बनाते हैं। लेकिन रुको, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका निर्माण जिसको किसने बनाया है, नेचर ने बनाया है, जैसे कि पर्वत है, नदियाँ हैं, पेड़ हैं, प्राणी हैं। लेकिन कुछ दूसरी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें इंसानों ने बनाया है, जैसे कि सड़क है, कार है, कपड़े है, किताब है और इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें। अब दो दो छात्र मिलकर कार्य कीजिए। अब टीचर उन्हें एक प्रोजेक्ट सौंपते हैं। वो कहते हैं कि दो दो छात्र मिलकर के काम कीजिए। अपने निकट बैठे सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव द्वारा निर्मित वस्तुओं की सूची बनाइए। रवि, परमजीत, जस्सी, मुस्तफ़ा, आशा सभी ये सूची बनाने के लिए उत्सुक थे। रवि के साथ साथ परमजीत, जस्सी, मुस्तफ़ा, आशा सभी जो क्लास में पढ़ रहे थे वो सभी एक्साइटेड थे कि उन्हें भी लिस्ट बनानी है कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिसे नेचर ने बनाया है और वो कौन सी चीज़ें हैं जिसे इंसानों ने बनाया है। इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? अब एक स्टूडेंट है जिसका नाम है इकबाल, उसने पूछा कि हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? हम आसपास जो भी चीज़ देखते हैं वो हमारा पर्यावरण है, पर्यावरण का अंग है और ये सभी मिलकर पर्यावरण बनाते हैं, लेकिन हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है?
शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी ज़रूरतों के कारण होता है, ये दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती है। शिक्षक ये आंसर देती हैं कि हमारा पर्यावरण इसलिए बदल रहा है क्योंकि जैसी हमारी ज़रूरत होती है उसके अकॉर्डिंग हम काम करते हैं। अगर हमारी ज़रूरत फ्लैट की है तो हम किसी मैदान में ऐसी इमारत बनाते हैं जिसमें कई फ्लैट हो। अगर हमारी ज़रूरत तालाब की होती है तो हम ऐसी जगह पर खुदाई करते हैं और तालाब बनाते हैं। हमारी ज़रूरत जैसी होगी हम उसके अकॉर्डिंग ही काम करते हैं और हमारी ज़रूरत दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जाती है। अगर कहीं कच्चा रास्ता है तो वहाँ हमें सड़क बनाने की ज़रूरत होती है, हम सड़क बनाते हैं। अगर हमें ये ज़रूरत होती है कि कहीं पर हमें स्कूल बनाना है तो किसी खाली मैदान में हम स्कूल बनाते हैं। तो जैसे जैसे हमारी ज़रूरत बढ़ती जाती है, हम अपनी ज़रूरतों को बदलने के लिए जो काम करते हैं, इसी काम के कारण ही पर्यावरण बदल रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ लिखा है पर्यावरण के घटक, यानी कि वो कौन-कौन से घटक हैं जो कि पर्यावरण से जुड़े हुए हैं, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि पर्यावरण से जुड़े हुए हैं। अब पर्यावरण के कौन-कौन से घटक हैं? पर्यावरण के तीन घटक हैं। पहला है प्राकृतिक, दूसरा है मानव निर्मित और तीसरा है मानव। यानी कि मानव खुद भी घटक है, किसका? पर्यावरण का। मानव खुद भी एक अंग है, किसका? पर्यावरण का। अब पर्यावरण में जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं वो होती हैं जैसे वायु, जल, स्थल और सजीव। ये क्या है? ये प्राकृतिक है, है ना। तो जो वायु है उसे हम वायुमंडल कहते हैं, यानी कि जिस एरिया तक वायु फैला हुआ रहता है उसे हम कहेंगे वायुमंडल। और जिस एरिया तक पानी फैला हुआ रहता है और उसके अंदर जीव रहते हैं, मछलियाँ रहती हैं, पेड़ पौधे रहते हैं, तो हम कहेंगे वो क्या है? जलमंडल। और स्थल मंडल, स्थल मीन्स ज़मीन, और जितने एरिया तक ज़मीन होगी हम उसे कहेंगे स्थल मंडल। वायुमंडल, जलमंडल और स्थल मंडल। और इसके बाद क्या है? सजीव। सजीव मतलब जिसमें जान मतलब जान रह आ, होती है। तो सजीव जहाँ रहते हैं, जिस एरिया तक सजीव रहते हैं, जिंदा जानवर, जिंदा मनुष्य, जिंदा जो भी चीज़ें हैं जैसे कि कीड़े मकोड़े, ये पशु पक्षी जितने एरिया तक ये रहेंगे, हम कहेंगे वो एरिया जैवमंडल है। यानी कि उस एरिया तक ज़िंदगी है और वहाँ पर ऑक्सीजन है, इतने एरिया तक पानी भी अवेलेबल है, भोजन भी अवेलेबल है, तो इस एरिया तक क्या है, जैवमंडल है, राइट। अगर हम कहेंगे कि ऐसा पृथ्वी से अगर हम बाहर चले जाते हैं, जैसे कि अगर हम चाँद पर चले जाते हैं, तो क्या वो जैवमंडल होगा? क्या वहाँ पर पानी अवेलेबल है? क्या वहाँ पर हवा अवेलेबल है? क्या वहाँ पर भोजन अवेलेबल है? नहीं, तो वो जैवमंडल नहीं होगा। लेकिन जो जलमंडल है उसमें भी ज़िंदगी होती है, वायुमंडल में भी ज़िंदगी होती है, पक्षी वगैरह वायु में ही उड़ते हैं। स्थल मंडल में भी ज़िंदगी होती है, मनुष्य है, पशु है, वो स्थल मंडल में ही रहते हैं। अब पर्यावरण का दूसरा अंग क्या है, पर्यावरण का दूसरा घटक क्या है, वो है मानव निर्मित चीज़ें। अब मानव निर्मित चीज़ें क्या-क्या हो सकती हैं, जैसे कि इमारतें मनुष्य ही बनाते हैं, पार्क मनुष्य ही बनाते हैं, पुल इंसान ही बनाते हैं, सड़क भी इंसान बनाते हैं, स्मारक भी जो मॉन्यूमेंट्स हैं, बड़े-बड़े मॉन्यूमेंट्स हैं, वो भी कौन बनाते हैं, वो भी मनुष्य बनाते हैं, इंसान बनाते हैं। और उद्योग धंधों का भी विकास कौन करता है, मनुष्य ही करता है। तीसरा क्या है पर्यावरण के घटक के रूप में, तीसरा घटक है मानव, यानी कि इंसान खुद एक पर्यावरण का घटक है, पर्यावरण का अंग है। चाहे एक व्यक्ति हो, चाहे पूरा परिवार हो, चाहे एक कम्युनिटी हो यानी समुदाय हो, चाहे धर्म से जुड़े हुए लोग हों, चाहे शैक्षिक हो यानी कि जो एजुकेशन से रिलेट करते हों, चाहे आर्थिक हो, यहाँ पर हर एक जगह पर मनुष्य की हिस्सेदारी है, इंसानों की हिस्सेदारी है, चाहे राजनीतिक स्थिति हो, यहाँ पर भी हर जगह मनुष्य की ही एक कंट्रीब्यूशन है। तो मनुष्य भी क्या है, पर्यावरण का घटक है। इसलिए हम प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन करते हैं और कभी-कभी उसे नष्ट भी कर देते हैं। यहाँ पर जो टीचर समझा रही हैं, जो इकबाल ने पूछा था क्वेश्चन कि हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है, इस पर टीचर ने क्या आंसर दिया था, उन्होंने आंसर दिया था कि हम अपनी ज़रूरत जितनी होती है उसके अकॉर्डिंग ही अपने हम अपने चारों तरफ बदलाव करते हैं और इसलिए हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ही प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन करते हैं, उसमें बदलाव करते हैं और कभी-कभी उन्हें नष्ट भी कर देते हैं। ऊपर के वार्तालाप से आप समझ गए होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं।
ऊपर की कन्वर्सेशन को पढ़ करके आपको ये पता चल गया होगा, आप ये समझ गए होंगे कि पर्यावरण कहते किसे हैं। पर्यावरण किसे कहते हैं कि कोई भी जीवित प्राणी, यानी कोई भी ऐसा प्राणी हो, चाहे वो जानवर हो चाहे वो कोई मनुष्य हो, उसके चारों ओर जो लोग पाए जाते हैं, जिस जगह पर वो रहता है, जिस जो उसके चारों ओर स्थान है, जो भी चीज़ें हैं और जो भी प्रकृति है, उन सभी को क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण है और जो पर्यावरण है उसमें एक तो कुदरती चीज़ें पाई जाती हैं, नेचर की चीज़ें पाई जाती हैं, प्राकृतिक चीज़ें पाई जाती हैं और दूसरा क्या है? दूसरा मानव निर्मित चीज़ें भी पाई जाती हैं, मानव निर्मित परिघटनाएँ भी होती हैं, जो इंसान जो काम करता है और जिस तरह की चीज़ों को वो बनाता है, कोई संस्था बनाता है, कोई चीज़ बनाता है, वो सारी चीज़ें प्राकृतिक और मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण है। कौन मिश्रण है? पर्यावरण। अगर क्वेश्चन में आए कि पर्यावरण किसका मिश्रण है, यानी कि पर्यावरण में क्या-क्या मिक्स हो रहता है, क्या-क्या मिक्स, क्या-क्या चीज़ें इसमें पाई जाती हैं, तो प्राकृतिक चीज़ें भी पाई जाती हैं और इंसानों ने जो चीज़ें बनाई हैं और इंसानों का जो आ, आ, काम होता है, कार्य होता है, वो सभी चीज़ें मिल करके आ, वो सभी चीज़ें किसमें होती हैं? पर्यावरण में होती हैं। प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवीय एवं अजीवीय दोनों परिस्थितियाँ सम्मिलित हैं और नेचर के पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली जो हमारा नेचर है और नेचर है, हम हमारे चारों तरफ क्या है, नेचर भी है, तो हमारे नेचर के पर्यावरण में, हमारा जो पर्यावरण है उसमें नेचर भी है, प्रकृति भी है, तो ये जो प्रकृति है इसमें पृथ्वी पर पाए जाने वाली जीवीय और अजीवीय दोनों परिस्थितियां हैं, यानी कि ऐसी चीज़ें भी हैं इसमें जिनमें जान होती है और ऐसी चीज़ें भी हैं इसमें जिनमें जान नहीं होती। अब जीवीय और अजीवीय किसे कहते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, चलिए पढ़ लेते हैं। जीवी किसे कहते हैं? सजीव प्राणियों का संसार, यानी कि जिंदा प्राणियों की दुनिया, जैसे कि पादप है एवं जंतु है, चाहे पेड़ पौधे हो, चाहे कोई जानवर हो, इंसान हो, इनमें जान होती है तो उसे क्या कहेंगे? जीवीय। अजीवी किसे कहते हैं? निर्जीव पदार्थों का संसार, यानी कि जो बेजान चीज़ों की दुनिया, ऐसी चीज़ें जो बेजान है, जिनमें जान नहीं है, उसे अजीवीय कहेंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि स्थल।
जबकि मानवीय पर्यावरण में मानव की परस्पर क्रियाएं, उनकी गतिविधियां एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएं सम्मिलित हैं। हमने यहाँ पर क्या पढ़ा? हमने ये पढ़ा कि प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली वो सभी चीज़ें शामिल हैं जिनमें जान होती है और जिनमें जान नहीं होती। लेकिन जो मानवीय पर्यावरण होते हैं उनमें क्या सम्मिलित होता है? इंसान जो क्रिया करते हैं, इंसान जो काम करते हैं, उनकी जो गतिविधियां होती हैं एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएं सम्मिलित हैं। और जो इंसान है वो जिस तरह की भी चीज़ें बनाते हैं वो सभी चीज़ें किसमें सम्मिलित हैं? वो मानवीय पर्यावरण में सम्मिलित हैं। चलिए अब पढ़ते हैं प्राकृतिक पर्यावरण के बारे में। भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे, जीव जंतु ये क्या है? ये कुदरती चीज़ें हैं, ये प्राकृतिक चीज़ें हैं, ये नेचर की तरफ से हैं, जिसे इंसान नहीं बना सकता। क्या ज़मीन को इंसान बना सकता है? नहीं। क्या पानी इंसान बना सकता है? नहीं। क्या वायु इंसान बना सकता है? नहीं। क्या पेड़ पौधे खुद से कोई इंसान बना सकता है? नहीं। क्या किसी जीव को इंसान बना सकता है? क्या किसी जंतु को इंसान को बना सकता है? बिल्कुल भी नहीं। ये नेचर की तरफ से है, इसे नेचर ने बनाया है, इसलिए ये सभी मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल एवं जैवमंडल से आप पहले से ही परिचित होंगे। स्थलमंडल यानी कि ज़मीन, जिस एरिया तक ज़मीन है वह स्थलमंडल, जलमंडल यानी जिस एरिया तक पानी है वो जलमंडल, वायुमंडल यानी जिस एरिया तक वायु है वो वायुमंडल, और जैवमंडल किसे कहते हैं? ये स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल तीनों जहाँ पर मिलते हैं वहीं पर ज़िंदगी होती है। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ देख सकते हैं कि ये हमारी पृथ्वी है और ये है जलमंडल, ये है वायुमंडल और ये है स्थलमंडल। यानी कि पानी वाले एरिया को जलमंडल, वायु वाले एरिया को स्थल वायुमंडल और ज़मीन वाले एरिया को क्या कहेंगे? स्थलमंडल। अब ये जो तीनों हैं, तीनों आपस में एक जगह मिल रहे हैं और इसी जगह पर हम कह सकते हैं कि ये जैवमंडल है। अगर जलमंडल में वायु ना हो, हर किसी जानदार को क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। अगर पेड़ पौधों को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए। अगर यहाँ पर वायु ही नहीं होगी, क्योंकि ज़मीन पानी के अंदर भी कुछ ऐसे पौधे पाए जाते हैं जो पानी के अंदर उगते हैं, लेकिन उनको भी उनको भी वायु की ज़रूरत होती है। तो अगर जल में वायु ना हो तो क्या वहाँ पर ज़िंदगी होगी? नहीं। अगर वायु में, अगर हम कहें कि वायु में अगर आ, पानी की कुछ वाटर वेपर नहीं होंगी तो क्या वहाँ ज़िंदगी होगी? नहीं। अगर स्थल में अगर हम कहें कि अगर यहाँ पानी प्रोवाइड नहीं की जाएगी, अगर यहाँ पर वायु प्रोवाइड नहीं की जाएगी तो क्या यहाँ पर ज़िंदगी अवेलेबल होगी? नहीं। तो ज़िंदगी कहाँ अवेलेबल होगी? ज़िंदगी वहाँ अवेलेबल होगी जहाँ पर वायु भी हो, जहाँ पर जल भी हो, जहाँ पर स्थल भी हो। तो ये सभी चीज़ें जब आपस में मिलती हैं तभी वहाँ पर ज़िंदगी होती है, तभी वहाँ पर हम कह सकते हैं कि वो कौन सा मंडल है, वो जैव मंडल है। आइए अब हम इनके संबंध में कुछ और तथ्यों की जानकारी प्राप्त करते हैं। पृथ्वी की ठोस परपटी या कठोर ऊपरी परत को स्थल मंडल कहते हैं। अब जो पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर की जो परत है उसको क्या कहेंगे? स्थल मंडल कहते हैं। ये चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है एवं मिट्टी की पतली परत से ढका होता है। अब जो ये पृथ्वी के ऊपर की परत है जिसे हम स्थल मंडल कहते हैं, वो किससे बना होता है? वो चट्टानों और खनिजों से बना होता है और मिट्टी की पतली परत से वो ढका होता है। ये पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि जैसी विभिन्न स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है। विषम क्यों कहा गया है? विषम इसलिए कहा गया है क्योंकि ये जो पृथ्वी है हमारी हर जगह से इक्वल नहीं है। कहीं पर पहाड़ है, कहीं पर पठार है। पठार किसे कहते हैं? पहाड़ की तरह ये ऊंचा होता है, लेकिन ऊपर का एरिया जो होता है वो फ्लैट होता है। और पहाड़ कैसे होते हैं? ऐसे होते हैं, राइट। तो हमारी जो पृथ्वी है वो कहीं वहाँ हमारी पृथ्वी में कहीं पहाड़ है, कहीं पठार है, कहीं मैदान है, कहीं घाटी है और अलग-अलग तरह की स्थलाकृति है। स्थलाकृति मीन्स ज़मीन का बनावट। ये स्थलाकृतियाँ महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती हैं। और जो ये स्थलाकृतियाँ हैं, स्थलाकृतियाँ मीन्स पहाड़, पठार, मैदान, घाटी, ये सभी जो स्थलाकृतियाँ हैं वो महाद्वीपों के अलावा यानी कि जो सेवन कंटिनेंट हैं, हमारी पृथ्वी में कितने कंटिनेंट हैं, कितने महाद्वीप हैं? सेवन। तो सेवन महाद्वीप के अलावा महासागर की सतह पर भी इस तरह की स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं। स्थल मंडल वो क्षेत्र है जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि पशुओं को चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता है। ये खनिज संपदा का भी एक स्रोत है।
स्थल मंडल एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर हमें वन मिलता है, जहाँ पर कृषि करने के लिए और मानव बस्तियों को बसाने के लिए भूमि मिलती है, पशुओं को चराने के लिए घास स्थल मिलती है, यानी कि ऐसे मैदान जहाँ पर घास होते हैं ताकि हमारे पशु चर सके। ये सभी जो चीज़ें हैं वो कहाँ मिलती हैं हमें? स्थल मंडल में मिलती हैं। और स्थल मंडल में खनिज संपदा भी पाई जाती है, जैसे कि कोयला है, जैसे कि तांबा है, एल्यूमीनियम है, लोहा है, या दूसरे तरह की खनिज जैसे अभ्रक है। वो सारी चीज़ें कहाँ से मिलती है हमें? वो सारी चीज़ें हमें स्थल मंडल से ही मिलती हैं। जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं। अब जल के क्षेत्र को यानी जो जल का एरिया है उसे जलमंडल कहते हैं। यह जल के विभिन्न स्रोतों जैसे नदी, झील, समुद्र, महासागर आदि जैसे विभिन्न जलाशयों से मिलकर बनता है। अब जो ये जलमंडल है वो कैसे बनता है? नदी, झील, समुद्र, महासागर, इसके जैसे और भी अलग-अलग जो जलाशय होते हैं इन्हीं से मिलकर जलमंडल बनता है। ये सभी प्राणियों के लिए आवश्यक है और ये सभी जानदार के लिए आवश्यक है, सभी प्राणियों के लिए आवश्यक है, चाहे जानवर हो, चाहे कीड़े मकोड़े हों, चाहे इंसान हो, सभी को पानी की ज़रूरत होती है। पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। हमारे पृथ्वी के चारों ओर वायु की एक पतली परत है, इसे क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। यानी कि जो हवा है वो जिस एरिया तक है उसको क्या कहेंगे? वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। और पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जो ग्रेविटी है, यानी कि हमारी जो पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी में कौन सी आ, कौन सी बल है? गुरुत्वाकर्षण बल है, यानी कि हमारी पृथ्वी की ग्रेविटी है और इसी ग्रेविटी की वजह से वो हर एक चीज़ को अपने तरफ खींचती है। तो इसी बल की वजह से वो वायुमंडल को थामे रखती है। यह सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी एवं हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करता है। और जो वायुमंडल है यानी कि जो वायु है वो सूरज से झुलसाने वाली गर्मी से हमारी रक्षा करता है और सूरज की हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करता है। इसमें कई प्रकार की गैस, धूल कण एवं जल वाष्प उपस्थित रहते हैं। हवा में कई तरह की गैस होती है, कई तरह के धूल कण होते हैं।
और जलवाष्प होते हैं, यानी कि वाटर वेपर होते हैं। वायुमंडल में परिवर्तन होने से मौसम एवं जलवायु में परिवर्तन होता है। जब वायुमंडल में परिवर्तन होता है तो मौसम में बदलाव होता है, जलवायु में परिवर्तन होता है। पादप एवं जीव जंतु मिलकर जैवमंडल या सजीव संसार का निर्माण करते हैं। अब जो पेड़ पौधे हैं और जीव जंतु है, ये मिलकर जैवमंडल या सजीव संसार का निर्माण करते हैं, यानी ऐसा संसार जिसमें सजीव हो। ये पृथ्वी का वो संकीर्ण क्षेत्र है जहाँ स्थल, जल एवं वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। यानी कि जैवमंडल में स्थल भी होती है, जल भी होता है और वायु भी होती है और ये मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में और इसकी नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.